स्वागत है आप सबका live law की इस खास पेशकश Courts Today Hindi में, जहां हम आपको हिंदुस्तान के सभी कोर्ट से आने वाली आज की ताजा अपडेट्स देंगे। आपको डिस्क्रिप्शन में इन सब खबरों के लिंक मिल जाएंगे, तो जरूर जाइए live law Hindi पे और पढ़िए इन सब खबरों के बारे में गहराई से। इस वीडियो में हम आपको संक्षेप में सारी अपडेट्स देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। Supreme Court ने बुधवार 22 मई को झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren की वो याचिका खारिज कर दी जिसमें उन्होंने झारखंड में कथित भूमि घोटाले से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी द्वारा उनकी गिरफ्तारी को चुनौती दी थी। न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता और न्यायमूर्ति सतीश चंद्र शर्मा की वेकेशन बेंच ने मामले पर विचार करने में अनिच्छा व्यक्त की, जिसके बाद याचिकाकर्ता ने याचिका वापस लेने का फैसला किया। पीठ ने सुनवाई के दौरान मौखिक रूप से कहा कि याचिकाकर्ता ने ईडी द्वारा दायर शिकायत पर संज्ञान लेने वाली विशेष अदालत से संबंधित तथ्यों का खुलासा नहीं किया था। अधिक जानकारी के लिए लॉग ऑन करिए www.livelaw.in पर। Supreme Court ने बुधवार 22 मई को गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम यानी यूएपीए के तहत आरोपित प्रतिबंधित पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी पीएफआई से जुड़े आठ लोगों को जमानत देने के मद्रास उच्च न्यायालय के आदेश को रद्द कर दिया। कोर्ट ने इन लोगों की जमानत ये कहते हुए रद्द कर दी कि उनके खिलाफ आतंकवादी कृत्यों को अंजाम देने के लिए धन इकट्ठा करने के आरोप प्रथम दृश्य सच प्रतीत होते हैं। न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी और न्यायमूर्ति पंकज मित्तल की पीठ 19 अक्टूबर 2023 के उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ राष्ट्रीय जांच एजेंसी की चुनौती पर फैसला कर रही थी। पीठ ने कथित अपराधों की गंभीरता पर ध्यान दिया। कारावास की अवधि डेढ़ वर्ष थी और एनआईए द्वारा उत्पादित सामग्री की प्रकृति और आक्षेपित आदेश में हस्तक्षेप करने के लिए सहमत हुए। कोर्ट ने जमानत रद्द करते हुए सुनवाई में तेजी लाने का भी निर्देश दिया। अर्थशास्त्री और प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य संजीव सान्याल की Supreme Court के कामकाजी घंटों की आलोचना के परोक्ष संदर्भ में न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता ने आज कहा कि जो लोग न्यायपालिका की निंदा करते हैं उन्हें अधिकारियों द्वारा मामले में की जाने वाली देरी पर रोक लगाने की दिशा में काम करना चाहिए। ये टिप्पणी झारखंड के पूर्व सीएम Hemant Soren द्वारा कथित भूमि घोटाले से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी द्वारा उनकी गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई के दौरान आई। इससे पहले फरवरी में सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने मध्यस्थता केंद्र प्रयागराज यूपी के एक कार्यक्रम में भाग लेते हुए इस बात पर प्रकाश डाला था कि न्यायाधीश सप्ताह में सात दिन काम करते हैं, खासकर जिला अदालत के न्यायाधीशों के लिए, जिन्हें कम छुट्टी के दिन मिलते हैं।
दिल्ली high court ने मंगलवार को कथित शराब नीति घोटाले से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग और भ्रष्टाचार के मामलों में पूर्व उप मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी नेता मनीष सिसोदिया को जमानत देने से इनकार कर दिया। न्यायमूर्ति स्वर्णकांता शर्मा ने केंद्रीय जाँच ब्यूरो यानी सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी द्वारा दर्ज मामलों में सिसोदिया द्वारा दायर की गई दूसरी जमानत याचिका भी खारिज कर दी। दोनों मामलों में सिसोदिया फ़िलहाल न्यायिक हिरासत में है। कोर्ट ने कहा कि सिसोदिया ने जमानत देने का मामला अपने पक्ष में नहीं बनाया। इसमें आगे कहा गया कि यह मामला सिसोदिया द्वारा सत्ता के गंभीर दुरुपयोग और विश्वास के उल्लंघन को दर्शाता है। फिर कहा गया कि मामले में एकत्र की गई सामग्री से पता चलता है कि सिसोदिया ने अपने लक्ष्य के अनुरूप सार्वजनिक फीडबैक तैयार करके उत्पाद शुल्क नीति बनाने की प्रक्रिया को विकृत कर दिया। ये देखते हुए कि भ्रष्टाचार शराब नीति बनाने की सिसोदिया की इच्छा से उत्पन्न हुआ, न्यायमूर्ति शर्मा ने कहा कि आप नेता ने नीति निर्माण में हेरफेर करने की कोशिश की और उनके द्वारा गठित विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट से भटक गए। अदालत ने कहा कि निर्णय लेने की प्रक्रिया की अखंडता से समझौता किया गया था। नवीनतम विकास में supreme court के फैसले के खिलाफ एक समीक्षा याचिका दायर की गई है, जिसमें लखनऊ शहर के अकबर नगर क्षेत्र में कथित अनाधिकृत निर्माणों के खिलाफ लखनऊ विकास प्राधिकरण यानी लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी के विध्वंस अभियान को बरकरार रखा गया है। 10 मई को दिए गए फैसले में जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की खंडपीठ ने लखनऊ अकबरनगर बाढ़ क्षेत्र में विध्वंस की कार्यवाही से संबंधित इलाहाबाद उच्च न्यायालय की टिप्पणियों को और निर्देशों को देखा और उनकी पुष्टि की। चुनौती का आधार यह है कि याचिकाकर्ताओं की ये दलील कि अकबर नगर का बाढ़ क्षेत्र के रूप में वर्गीकरण ही गलत है और इस पर विचार नहीं किया गया है। केरल उच्च न्यायालय ने राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान, जो केरल विश्वविद्यालय के चांसलर हैं, द्वारा सेनेट में अन्य सदस्य श्रेणी में किए गए नामांकन को रद्द कर दिया। न्यायमूर्ति मोहम्मद नियाज सीपी ने कुलाधिपति को छह सप्ताह के भीतर कानून के अनुसार अन्य सदस्यों की श्रेणी में नए नामांकन करने का निर्देश दिया। धारा सत्रह के अनुसार चांसलर के पास चार छात्रों को सेनेट में नामांकित करने का अधिकार है, जिसमें से प्रत्येक मानविकी, विज्ञान, खेल और ललित कला के क्षेत्र में अपने असाधारण शैक्षणिक क्षमताओं से प्रतिष्ठित है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने आदेश दिया है कि अंग प्रत्यारोपण प्रक्रिया से संबंधित दस्तावेजों में कमियों के बारे में दाता या प्राप्तकर्ता को व्हाट्सएप या ईमेल के माध्यम से सूचित किया जाए।
ये आगे स्पष्ट किया गया है कि जब भी दस्तावेजीकरण या किसी प्रक्रियात्मक औपचारिकताओं में कमियों के बारे में दाता या प्राप्तकर्ता को संचार देने की आवश्यकता होती है तो उक्त दाता या प्राप्तकर्ता को ईमेल या व्हाट्सएप के माध्यम से मोबाइल नंबर पर एक संचार भेजा जाएगा। न्यायमूर्ति प्रतिभा एम सिंह ने कहा कि उनके किसी भी करीबी रिश्तेदार को ये सुनिश्चित करना होगा कि संचार का सबूत है। ज्यादा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट करिए हमारी वेबसाइट www.livelaw.in, जहां आप इन सारी ही खबरों के बारे में अच्छे से जान सकते हैं। Live Law Hindi पे आपको हिंदी में सारी ताज़ा अपडेट्स भी मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और कमेंट करिए अपने व्यूज। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करिए एज अ मेंबर, और सिर्फ नवासी रुपए प्रति माह में आप हमें सपोर्ट करके legal जर्नलिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। धन्यवाद।